Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं और आपकी गर्भ अवस्था भी बहुत अच्छे से चल रही है। आज की video बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड video है, तो video को पूरा वॉच करिएगा, क्योंकि अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो ये जो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ आपके साथ होंगी और आपको इन चीज़ों को देखकर घबराना नहीं है। तो टाइटल देखकर आप समझ गए होंगे मैं किस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। आठवां और नौवां महीना एक ऐसा महीना होता है जिसमें महिलाओं को, गर्भवती महिलाओं को खासकर बहुत सारी परेशानियां देखनी पड़ती हैं। देखिए, बार बार वॉशरूम आना, बार बार आपको पेट में दर्द होना, पेड़ू में दर्द होना, पेट में ऐसा लगेगा जैसे कितना कसाव हो गया है, पेट कड़क हो जाना, इन सब चीज़ों को देखकर ना गर्भवती महिलाएं डर जाती हैं। तो आपको पेशेंस रखना है, पहले आपको देखना है कि पेट में एक्चुअल में प्रॉब्लम है क्या। बहुत सारी महिलाओं का comment आया कि पेट हमारा बहुत ज़्यादा कड़क हो जाता है मैम, तो बच्चे को कोई इससे प्रॉब्लम तो नहीं है या कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है pregnancy में। तो इसीलिए video आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हो, पहली बार मेरी video वॉच कर रहे हो, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और इस video को लाइक करिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा गर्भवती महिलाओं के साथ ये video शेयर करिएगा, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा इस video से हेल्प मिलने वाली है कि एक्चुअल में ये प्रॉब्लम क्यों होती है, अगर होती है तो इससे हम कैसे सॉल्यूशन पा सकते हैं। तो बहुत सारी महिलाओं का पहला comment आया कि मैम मेरे पेड़ों के नीचे हल्का सा पेन रहता है, पेट में कसाव रहता है, पेट बहुत ज़्यादा कस जाता है, tight tight महसूस होता है, खाना खाने का भी मन नहीं करता, तो मैम क्या करें। सबसे पहली बात, आठवां अगर नौवां महीना है तो ये चीज़ें आपको थोड़ी बहुत फेस करनी होगी, क्योंकि बच्चा ना पेट में बड़ा हो जाता है और उसको वेट होती है कब वो बाहर निकलेगा। ठीक है, अब जैसे जैसे बच्चा ग्रोथ करता है ना, वैसे वैसे आपका गर्भाशय भी बड़ा होता है, बच्चे को भी घूमने की जगह पेट में कम हो जाती है। तो इससे भी ना कई बार जैसे बच्चा घूमता है और बच्चे ना कहीं एक ही जगह पे पोजीशन बना लेता है कि एक ही जगह वो पोजीशन बना के बैठ गया है, तो उससे क्या होता है, पेट में कसाव महसूस होगा, पेट में पेट में बहुत ज़्यादा अकड़ाव सा आपको फील होगा, कड़क सा फील होगा। तो ये होता है कि ना बच्चा एकदम से पोजीशन को चेंज कर लेता है। अगर वो राइट साइड है तो ना एकदम से पोजीशन उसने चेंज कर ली, लेफ्ट साइड हो गया, और वहाँ पे आके ना वो बिल्कुल जैसे पोजीशन चेंज की उसी पोजीशन में वो बच्चा रह गया, क्योंकि पेट में उसको घूमने की जगह कंफर्टेबली नहीं मिलती, बच्चा बड़ा हो जाता है आठवें नौवें महीने में आके। तो जब उसकी पोजीशन एकदम से चेंज होती है और वो घूम नहीं पाता है, तब ना पेट में हल्का सा आपको कसाव महसूस होगा। जब भी आप ऐसी चीज़ देखें, आप तुरंत सैर करने लग जाओ। आपको लगे ना पेट मेरा बहुत ज़्यादा tight हो रहा है, बैठने पे भी कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा, लेटने पर भी tight महसूस हो रहा है, तो आप उस टाइम पे थोड़ा सा वॉक करें। वॉक करोगे तो बच्चे को पोजीशन चेंज करने में बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा और एकदम से पोजीशन वो चेंज कर लेगा। आप सीधा लेट जाओगे ना, बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, बच्चा अनकंफर्टेबल पेट में फील करेगा और आपका जो कसाव है वो और ज़्यादा बढ़ सकता है। तो जब भी आपको कोई चीज़ फील हो ना, आपने तुरंत वॉक करना शुरू कर देना, धीरे धीरे बच्चा अपने आप अपनी पोजीशन में करवट ले लेगा।
कई बार बच्चा पेट में अंगड़ाई भी लेता है ना, तब भी आपको ऐसा लगता है कि पेट हमारा बहुत ज़्यादा टाइट हो गया। जैसे बच्चे ने कई बार पैर मारा, हाथ मारा और एक ही पोजीशन में उसका पैर हाथ अड़ गया, तब भी ऐसा होता है कि पेट में आपको कसाव सा महसूस होगा। तो ये भी एक नॉर्मल है, आपको डरना नहीं है। पेड़ों के नीचे हिस्से में भी कई बार आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा दबाव सा महसूस होगा, हल्का सा आपको दर्द भी होगा, तो ये भी नॉर्मल है। बच्चा आठवें नौवें महीने में ना आके नीचे ना हेड डाउन करता है, यानी कि सर अपना हेड डाउन पोजीशन में करता है, क्योंकि तभी आपके सर्विक्स का मुंह ओपन होगा। तो बच्चा सर्विक्स में आना शुरू कर देता है, उससे भी ना आपको बहुत ज़्यादा अकड़ाव महसूस होगा लास्ट सेमेस्टर में आकर। स्टार्टिंग में ऐसा नहीं होगा, लास्ट सेमेस्टर में आके बच्चा धीरे धीरे हेड डाउन पोजीशन करता है, जिससे आपको प्राइवेट पार्ट में पेन महसूस हो सकता है, हल्का सा दबाव भी महसूस हो सकता है। तो ये एक नॉर्मल सिम्टम है। कई महिलाओं को ना आठवें महीने में ना फॉल्स लेबर पेन भी आना शुरू हो जाती है, हल्का हल्का सा पेन होता है, कमर में पेन होता है, हल्का सा पेड़ू के नीचे दर्द होता है, तो वो ना labour pain, false labour pain बोला जाता है, जो कि कभी हुआ पेट दर्द, कभी नहीं हुआ, कभी हुआ, कभी नहीं हुआ, तो वो नॉर्मल है। बट अगर आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है और वो पेन का टाइम बढ़ रहा है, जैसे पहले आपको आधे आधे घंटे में दर्द हो रहा है, फिर पंद्रह पंद्रह मिनट में हो रहा है, फिर दस दस मिनट में हो रहा है, तब उस पोजीशन में आपने वेट नहीं करनी है, उस टाइम पे आपको सीधा अपने डॉक्टर के पास जाना है। क्योंकि कई बार बच्चा ना प्री मिच्योर हो जाता है, कई बार बच्चे आपने देखा होगा ना, कई बच्चे टाइम से पहले हो जाते हैं, तो वो बच्चे अनहेल्दी होते हैं, क्योंकि जो विकास माँ के पेट में होता है वो बाहर आके भी बच्चे का विकास नहीं होता। वो औरों के कंपैरिजन, जैसे और बच्चे होते हैं ना, उसके कंपैरिजन बच्चे वो वीक होते हैं मानसिक तौर पे। तो बच्चा अपने टाइम पर हो वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। तो कोई भी आपको इनमें से सिम्टम मिले, लगे कि मेरा बहुत ज़्यादा पेन बढ़ रहा है और ऐसा पेन हो रहा है जैसे पीरियड्स आने वाला दर्द हो रहा है, तो आपने डॉक्टर के पास जाना है, फिर आपने वेट नहीं करनी है। अब ये तो हो गया लास्ट सेमेस्टर पे अगर पेन होता है तो, पेट में कसाव महसूस होता है तो ये तब करना है, ठीक है। दूसरी बात, बहुत सारी महिलाओं के comment आते हैं पहली, दूसरी, तीसरी तिमाही में, पहला, दूसरा, तीसरा महीना, उस टाइम पर भी पेट में हल्का सा पेन महसूस होता है, महिलाओं को पेट में कसाव महसूस होता है, मैडम क्या करें? बहुत सारे कमेंट्स आए थे, तो मैंने सोचा वो सारे कमेंट्स भी इसी video में कवर करते हैं। ऐसा क्यों होता है? स्टार्टिंग के दौर में ना आपका देखिए धीरे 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 बच्चा बनना शुरू होता है, ठीक है। अब जब स्टार्टिंग में जब आपने pregnancy कंसीव की होती है, जो आपका यूट्रस होता है वो क्या कितना बड़ा होता है, एक नाशपाती के जितना होता है। जैसे जैसे पेट में बच्चा आपका बड़ा होता जाता है, आपका यूट्रस भी बड़ा होता जाता है, गर्भाशय भी बड़ा होता है, तो आपको पेन महसूस हो सकता है, वो नॉर्मल है। अगर आपको बहुत ज़्यादा पेन है स्टार्टिंग के दौर में, जैसे आपको पीरियड्स वाला पेन हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि मेरे पीरियड्स आने वाले हैं, फिर आपको डॉक्टर के पास जाना है। कई बार ये मिस कैरेज की भी निशानी होती है, तब आपको वेट नहीं करना है। बट हल्का सा पेन हो रहा है और नॉर्मल है वो, तो वो नॉर्मल है, क्योंकि स्टार्टिंग के दौर में ना खाना डाइजेस्ट भी नहीं होता है, क्योंकि आपको गैस की, कब्ज की प्रॉब्लम हो जाती है। स्टार्टिंग के दौर में देखा होगा प्रेगनेंटी जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं उन्होंने फेस किया होगा कि उन्हें कब्ज की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती है, एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती है, क्योंकि खाना डाइजेस्ट नहीं हो पाता। एकदम से बेबी जब कंसीव हो जाता है ना, सारे हेल्दी न्यूट्रिशन बेबी को जाते हैं, अब बेबी आपके ही ब्लड से बड़ा होता है, तो जो खाना पीना खाते हो थोड़ा बहुत, क्योंकि स्टार्टिंग के डेज में आपको पता है वॉमिटिंग नोजिया रहता है, जो थोड़ा बहुत खाते हो वो बेबी को ही लगता है, तो आपके शरीर में ना डाइजेशन की जो प्रॉब्लम है वो बढ़ जाती है, डाइजेशन सिस्टम आपका ना इनबैलेंस हो जाता है। कई महिलाओं के साथ ये चीज़ें बहुत ज़्यादा फेस करनी होती है कि उन्हें कब्ज एसिडिटी की प्रॉब्लम बढ़ जाती है, गैस बनना शुरू हो जाती है। जब तक आपके गैस पास आउट नहीं होती ना, आपका पेट में दर्द रहता है। तो कई बार गैस का भी पेन होता है स्टार्टिंग के दौर में, तो उसको नॉर्मल समझिएगा। आप उसके लिए हल्का गुनगुना पानी पी सकते हो, अजवाइन खा सकते हो, सौंफ का पानी पी सकते हो, उससे आपको रिलीफ मिलेगा। हाजमोला खा सकते हो ताकि आपका डाइजेशन सिस्टम ठीक हो सके, ठीक है। बट पेन आपके कमर में दर्द हो रहा है, पेट में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, वो दर्द सहा नहीं जा रहा है, हल्की सी ब्लीडिंग आ रही है, तो आप अपने डॉक्टर के पास जाओ, क्योंकि वो मिसकैरेज भी हो सकता है, खतरे की घंटी भी हो सकती है। तो ये सिम्टम आपको देखना है कि सिम्टम कैसा महसूस हो रहा है, दर्द कैसा है। कई बार देखिए आपने सुना होगा बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना कि जब प्रेग्नेंट होती है महिला तो उसको दो जनों का खाना खाना चाहिए, दो लोगों का, एक बच्चे का एक अपना। अगर आप दो चपाती खाते हो तो प्रेग्नेंट महिला को तीन चपाती दी जाती है, वो इसलिए कि आप भूख बढ़ जा रही हो कि बच्चा भी आपके पेट में, आप अपना पेट तो भर रहे हो, साथ में बच्चे का भी भरना है ना, तो खाना हम ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं, बट ये गलत होता है। एकदम से गर्भवती महिला बहुत सारा खाना खा लेती है तो उसको डाइजेस्ट करने में टाइम लगता है, जिससे कि पेट में दर्द होता है, क्योंकि खाना डाइजेस्ट ठीक से नहीं हो पाता है, एसिडिटी बनती है, गैस पास नहीं होती, पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है, पेट में कसाव महसूस हो जाता है। तो खाना आपने खाना है, ऐसा नहीं कि खाना कम करना है, खाना खाना है, बट दो दो घंटे में कुछ ना कुछ आपने खाना है। एकदम से एक बार में बहुत सारा खाना नहीं खा लेना है, उससे आपको पेट दर्द होगा, खाना भी आप अनकंफर्टेबल खाकर फील करोगे, नींद भी नहीं आएगी और साथ ही साथ बच्चा भी पेट में अनकंफर्टेबल फील करेगा। खाना आप हर दो दो घंटे में कुछ खाओ। आपने जैसे पहले मील ले लिया, फिर दलिया ले लिया, फिर उसके बाद फ्रूट्स ले लिए, फिर जूस ले लिया, फिर नारियल पानी ले लिया, हर दो दो घंटे में कुछ ना कुछ खाओगे तो बच्चे को भी वही हैबिट रहेगी माँ के पेट में दो दो घंटे खाने की। जब बच्चे की डिलीवरी होगी, यानी कि बच्चा जब दुनिया में आएगा तो उसी के अकॉर्डिंग हर दो दो घंटे में बच्चा भी खाएगा। वरना बाद में महिलाएं कहती हैं हमारा बच्चा खाना नहीं खाता है, हमारा बच्चा दूध नहीं पीता है, तो उसका रीज़न है कि माँ क्या करती है ना, पूरा दिन घर के कामों में बिजी हो जाती है और खाना खाना भूल जाती है। हर चार पाँच घंटे के बाद थोड़ा सा कुछ खाती है, तो वही उसी के अकॉर्डिंग बच्चा ढल जाता है। कल को जब बच्चा डिलीवर होगा तो उसी के अकॉर्डिंग बच्चा भी खाना खाता है। फिर माँ बाप की कंप्लेंट होती है कि हमारा बच्चा वीक क्यों है, हमारा बच्चा खाना क्यों नहीं खाता है, क्योंकि उसे माँ के पेट से ही वही हैबिट है। तो एक्चुअल में रीज़न ये होता है। तो समझे ना कि एक्चुअल में पेट दर्द क्यों होता है स्टार्टिंग के दौर में, डाइजेशन की प्रॉब्लम बढ़ जाती है स्टार्टिंग के दौर में, क्योंकि गर्भाशय बढ़ता है, माँ बाप जो बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं कि मैंने बच्चे की हेल्थ के लिए ज़्यादा खाना खाएंगे, हस्बैंड भी फोर्स करते हैं कि खाना ज़्यादा खाओ, तो एकदम से बहुत सारा खाना खाने के बाद आपका जो खाना होता है ना वो ठीक से डाइजेस्ट नहीं होता, तो ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी होती है। खाना खाओ बट हर दो दो घंटे में कुछ ना कुछ खाओ, आपने भूखा नहीं रहना ज़्यादा लॉन्ग टाइम के लिए। हर दो दो घंटे में खाओगे उसी के अकॉर्डिंग खाना आराम से डाइजेस्ट होगा, भूख भी लगेगी और बच्चा भी आपका पेट में हेल्दी रहेगा। पेट में जो दर्द की प्रॉब्लम है, कसाव की प्रॉब्लम है और ये सब प्रॉब्लम से आपको बहुत ज़्यादा आराम मिल जाएगा। ठीक है, अब आठवां नौवां महीना जो भी महिलाएं हैं वो गर्म दूध, गर्म पानी ही पिएं, क्योंकि मांसपेशियों में लचक उससे आएगी और नॉर्मल डिलीवरी के स्कोप बढ़ जाएंगे। बहुत सारी महिलाओं का comment आता है कि मैम हम गर्म पानी नहीं पी सकते, तो आप गर्म पानी नहीं पी सकते तो गर्म दाल पियो, घी डाल के पियो अगर आपको थायराइड बीपी की प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप चाहते हो नॉर्मल डिलीवरी हो तो इससे मांसपेशियों में लचक आएगी और आपके नॉर्मल डिलीवरी के स्कोप बढ़ जाएंगे। क्या होता है, जैसे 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 महीना आपका बढ़ता है ना, आपके मांसपेशियों में कसाव सा आना शुरू हो जाता है, क्योंकि पेट फैलता है, जिससे मांसपेशियां क्या होती है, जो मांस होता है ना हमारी बॉडी का, स्किन होती है वो फैलती है, खिंचाव आता है, जिससे ना आपको खुजली की प्रॉब्लम बढ़ जाती है, स्किन ड्राई होने लग जाती है, रैशें होने लग जाते हैं खुजली कर कर। तो इन चीज़ों से बचने के लिए जितना हो सके आपने अपनी बॉडी पे ना मॉइस्चराइज़र लगाना है, नारियल का तेल लगाना, ताकि खुजली की प्रॉब्लम से आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिल सके। और जो ये महिलाएं कहती है कि ना पेट में कसाव महसूस हो रहा है, उनको भी बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा अगर आप गर्म दूध, गर्म पानी पीते हो। और लास्ट टाइम चल रहा है आपका, डिलीवरी होने वाली है, तो आप केसर वाला दूध भी ले सकते हो, घी डाल के दाल लीजिए डॉक्टर की राय में, इससे भी नॉर्मल डिलीवरी के स्कोप बढ़ जाएंगे। तो I hope आपको video अच्छी लगी होगी। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस video को जितना हो सके गर्भवती महिलाओं के साथ शेयर कर सको, ताकि जो उन्हें पेट में कसाव की प्रॉब्लम है, दर्द की प्रॉब्लम है, पेट बहुत ज़्यादा tight हो जाता है, उन सबको इस video से बहुत ज़्यादा आराम मिलने वाला है। थोड़ा बहुत भी कसाव आपको मिलता है तो आप तुरंत वॉक करो, वॉक करके बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा, क्योंकि लास्ट टाइम, लास्ट ट्राइमेस्टर में आके ना बच्चा पेट में करवट बदलता है, पेट में घूमता है और यूट्रस में पता क्या होता है ना, बच्चा सर्विक्स का मुंह तभी ओपन होगा जब बेबी हेड डाउन करेगा। जब बेबी हेड डाउन पोजीशन करता है ना तो पेट में अकड़ाव सा महसूस होगा आपको, तो वो एक नॉर्मल सिम्टम है, बट बहुत ज़्यादा पेन है तब आपको सीधा डॉक्टर के पास जाना है, वेट नहीं करना है। तो I hope video अच्छी लगी होगी। चैनल पर नहीं होना तो प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, video को लाइक करो और इस video को जितना हो सके गर्भवती महिलाओं के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ताकि इस video से उन्हें बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सके। और नेक्स्ट video में किस टॉपिक पे बनाऊँ comment बॉक्स में ज़रूर comment करिएगा। मिलती हूँ किसी नई video में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.